Hello and welcome to Jam Chem YouTube channel. आप सभी स्टूडेंट्स का Jam Chem यूट्यूब चैनल में स्वागत किया जाता है। तो भाई जो भी बच्चे एमएससी एंट्रेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो अपनी प्रिपरेशन को थोड़ा सा फास्ट कर दीजिए, जल्दी कर दीजिए। जो सोच रहे थे कि हम भाई कुछ दिन बाद स्टार्ट करेंगे, तो अब आपको काफ़ी कम टाइम मिलने वाला है। तो मैंने एक दो दिन पहले ही आपको अपडेट दिया था कि पंजाब यूनिवर्सिटी के जो एमएससी एंट्रेंस है वो रिलीज़ हो चुके हैं, एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जा रहे हैं। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी तो देख लीजिए। तो आज एक और नई यूनिवर्सिटी का अपडेट हमारे पास आ गया है। तो ये यूनिवर्सिटी है भाई दिल्ली में जामिया मिलिया इस्लामिया, ये आपकी यूनिवर्सिटी है दिल्ली में, ठीक है। तो इसके एप्लीकेशन फॉर्म आ गए हैं एमएससी एंट्रेंस के लिए। तो आइए देखते हैं कि क्या-क्या अपडेट हैं और क्या-क्या इंपॉर्टेंट डेट है। अगर आप इस एंट्रेंस की तैयारी करना चाहते हैं, जेएमआई के एंट्रेंस की, एमएससी केमिस्ट्री की तैयारी करना चाहते हैं, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन या प्ले स्टोर से PadhRe-IIT JAM Chemistry app download कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑल इंडिया एमएससी एंट्रेंस के नाम से कोर्स मिल जाएगा, जिससे कि आपके इस एग्जाम की काफ़ी अच्छी तैयारी हो जाएगी। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। ये अभी टेंटेटिव है, चेंज हो सकती है, लिखा गया है subject to change under pandemic situation. हालांकि भाई देखो पूरा अच्छे से समझाया गया कि यहाँ पे क्या है। तो सबसे पहले प्रोस्पेक्टस 17 मई को आ गए हैं और 17 मई से लेके आप 30 जून तक फॉर्म फिल कर सकते हैं। 17 मई से लेके 30 जून तक आप नोट कर लीजिए इसको। एडिटिंग अगर आपको करनी है, कोई चेंज करना है तो 1 जुलाई से 5 जुलाई के दौरान आप कर सकते हैं। एडमिट कार्ड 15 जुलाई को आ जाएंगे। एंट्रेंस जो होगा वो आपका 26 जुलाई को होगा। हालांकि ये 26 जुलाई से स्टार्ट है, मतलब मैं इसमें ये भी बताऊंगा कि केमिस्ट्री का कब होगा, कितने टाइम पे होगा, सब डिटेल्स। तो 26 से आपका स्टार्ट हो जाएंगे एंट्रेंस। डेट ऑफ यहाँ पे रिजल्ट जो आएगा वो 30 सितंबर को आएगा। ये इंपॉर्टेंट डेट है। 30 जून तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। और एमएससी केमिस्ट्री का एंट्रेंस कब होगा, कितनी सीट है, वो भी मैं आपको आगे बता रहा हूँ। उसके बाद बात करते हैं जी डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री। यहाँ पे एमएससी केमिस्ट्री आपका मटेरियल में भी होती है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में भी होती है, ऑर्गेनिक में भी होती है और फिजिकल में भी होती है। 4 सेमेस्टर यानी कि 2 ईयर की ही होती है। ग्यारह ग्यारह सीटें हैं देखो टोटल। अगर मटेरियल की बात करोगे तो उसकी भी 11 सीट है, इनऑर्गेनिक की भी 11 सीट है, ऑर्गेनिक की भी 11 सीट है एंड फिजिकल की भी 11 सीट है। तो कुल मिला के आपके पास जो यहाँ पे हैं, ठीक है, कुल मिला के आपके पास जो यहाँ पे सीटें हैं वो 44 हैं। और ये, ये जो फीस स्ट्रक्चर है शायद यहाँ का, कि ये फीस स्ट्रक्चर होता है, बहुत काफ़ी कम फीस यहाँ पे होती है भाई, ठीक है। तो 44 सीटें हैं यहाँ से, इस बात को आप नोट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे कि इसकी एप्लीकेशन फ़ी क्या लगेगी फॉर्म फिल करने के लिए। तो यहाँ पे भाई हमारी अपनी एप्लीकेशन फ़ी जो लगने वाली है वो आपका ये इतनी लगेगी all other facilities and centre के लिए, तो 550 रुपये में आप फॉर्म फिल कर सकते हैं।
उसके बाद एंट्रेंस टेस्ट किस किस सिटी में होगा देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे लखनऊ, पटना, श्रीनगर, गुवाहाटी, कोलकाता, दिल्ली एंड ये आपका यहाँ केरला के अंदर, इसके अंदर भी होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ सात जगह पे ये एंट्रेंस कंडक्ट आपका करवाया जाता है। उसके बाद अगर आगे बात करें तो देखिए कब होगा एमएससी केमिस्ट्री का एंट्रेंस। तो देखो एलिजिबिलिटी देख लो यहाँ पे क्या है। एलिजिबिलिटी है बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री हो या बीएससी आप मेडिकल नॉन मेडिकल किसी से भी हो, आपके जो है fifty five percent, fifty percent total marks होने चाहिए और 55% मार्क्स होने चाहिए केमिस्ट्री में, तो आप एलिजिबल हैं। तो ये जो पेपर होने जा रहा है आपका, है ना, देखो यहाँ ऊपर लिखा हुआ date and time of the entrance, तो जो आपका पेपर होगा वो होगा 26 अगस्त को, है ना, 26 अगस्त को आपका पेपर होगा एमएससी केमिस्ट्री का एंट्रेंस, 26 अगस्त। तो काफ़ी टाइम है, अगर आपने प्रिपरेशन करनी है तो कर सकते हैं। पढ़रे पे जाइए and all India MSc entrance का कोर्स ज्वाइन कीजिए। काफ़ी कम फीस है, साढ़े तीन हज़ार रुपये फीस है और कई बार डिस्काउंट के बाद तीन हज़ार रुपये फीस होती है। अभी डिस्काउंट चल रहा है, सिर्फ तीन हज़ार रुपये फीस है। आप अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो 26 अगस्त को आपका होगा और ये वन एंड हाफ आवर का एंट्रेंस होता है। देखो 10 बजे से लेके साढ़े ग्यारह बजे तक ये रहेगा एंड, अ, यहाँ पे जो रिजल्ट आएगा सिलेक्टेड कैंडिडेट का पता लगेगा सितंबर के अंदर। तो ये भाई पूरी डिटेल्स थी, आपकी समझ में आ गई होगी। इसके बाद अगर हम बात करें तो और कोई ज़्यादा डिटेल्स नहीं है। तो देखिए भाई, अगर आपको, अ, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का दे-, देखो 2020 का तो मुझे पता है नहीं है कि हुआ था या नहीं हुआ था, लेकिन अगर जे एम आई अगर आप 2019 के पेपर की बात करोगे तो वो मेरे पास अवेलेबल है एंड वो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा टेलीग्राम चैनल के ऊपर। तो आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कीजिए। मैं बता देता हूँ आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक क्या होगा। तो टेलीग्राम चैनल के लिए आपको सर्च करना है Jam Chem 2020। Jam Chem 2020 channel पे आपको जे एम आई 2019 का प्रीवियस ईयर का पेपर मिल जाएगा। 100 क्वेश्चन इसके अंदर आए थे और पेपर का लेवल जो है वो काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है। तो ये बात है। और भाई वीडियो अगर आपको ये अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो भाई, है ना। ये, ये वीडियो मैं शेयर करने के लिए इसलिए बोलता हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चों तक अपडेट नहीं होती है, वो बेचारे रह जाते हैं कि हमारा तो भाई हमें तो पता ही नहीं लगा कि कब फॉर्म निकल गए, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और ऐसे ही मोर अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोशिश करेंगे कि हम जे, जे एम आई जो आपका जो अगर 2020 में भी एग्जाम हुआ होगा तो उसका प्रीवियस ईयर पेपर का वीडियो सॉल्यूशन डिस्कस करें। आ, 2019 का तो हम डिस्कस करेंगे ही करेंगे, ठीक है जी। इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.